हालो फ्रेंट्स मेरा नाम है अन्जिल मालवे आप देखेरें मेरा यूट्यूब चैनल मोबाल टेक्नो गुरू तो फ्रेंट्स अभी आपको मैं कैसे अप्लिकेशन के बारे में बताने जा रहा हूँ जसी कि आप किसी भी परसन का या किसी दो जन का आप कॉल ब्लॉक कर सकते हैं यानि उसको लॉक कर सकते हैं जब आपका कॉल आएगा इंकमिंग उस नमबर से तो या तो पिन नमबर या पैटे नमबर या फिंगर प्रिंट से लॉक पूछेगा तो friends इस वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए क्योंकि इस वीडियो में बहुत इंट्रेस्टिक होने वाला है जो अभी आपने अभी तक किसी application में नहीं देखा तो please वीडियो को लाइक जरूर करें और वीडियो को अन तक देखे इसके बाद ही आपको इस application का मालूम पड़ेगा तो friends सबसे पहले play store में जाएए यह अभी मेरे mobile में play store में जाएए आपने play store में जाएए महाँ पर लिखे incoming call incoming call lock यह जैसे आगया first number पर incoming call lock इसको के कर देते हैं फिर यह जो आइकन दिया हुए इस टाइप से तो इसके उपर क्लिक करेंगे third number में फिर इसको install कर देंगे friends इसको install करना है इस application को अभी यह link description में दिया हुए इस application का इसको डाउनलोड कर सकते हैं मेरे description में इसका link जरूर है तो आप पर जाके क्लिक करके इसको डाउनलोड कर देंगे अभी हमारा install हो रहा है install होने के बाद देखते हैं क्या system इस application में एप में जिससे कि आप incoming call को भी ब्लॉक कर सकते हैं इसको lock कर सकते हैं किसी भी application से यह फिर open कर देते हैं अभी हमारा application open हो रहा है यह देखे फ्रेंट्स application open हो रहा है अभी इसमें कुछ permission पूचेगा कुछ permission देनी पड़ेगी यह first step है पर्मिशन का तो उसको ok करेंगे ok कर दिया इसको allow कर देंगे और इसको ok कर देंगे इसके बाद यह permission और पूचेगा तो इसको allow कर देंगे और back की दबाएंगे back की पर जाएंगे फिर ok कर देंगे provide permission हो गई यह को और permission है call lock का इसको भी ok कर देंगे इसको back कर देंगे यह यह लगते हैं यह हमारा पर्मिशन ओक्यों हो गया है अभी सेकेंड इस्टे में जाते हैं सेट लॉक टाइप एंड लॉक कैसा इंकमिंग कॉल पर रखना चाहिए पिन या पैटन हम जो पैटन से रखना यह प्रेटन पर क्लिक करेंगे और अभी हमें पैटन पर क्लिय हो गया है और फिर सेट पैटन कर देंगे अभी कौन से पैटन पर हमको कमी कॉल रिसीव करना है तो इसको ऐसे कर लेते हैं और नेक्स्ट कर लेते हैं फिर एक बार ऐसे कर लेते हैं और नेक्स्ट कर लेते हैं अभी अनेबल लॉक अनेबल लॉक को कर लेते हैं फिर सेटिंग में पूल अटेम्ट से आप पैटन लोग पर ट्राइ करते हो कॉल उठाने की तो आपका कॉल आटोमेटिक डिस्कनेक्ट हो जाएगा और कॉल टाइप आप लॉक्स इसमें जाएगे ओके करेंगे 21 नंबर को लॉक्ट करना आपको ओके करेंगे इसको अलाव कर देंगे ओल इंकमिंग कॉल करना है ओल अन्नोन कंटक्ट या ओल अन्नोन कंटेक्ट और सेलेक्टेड हमको किसी इक स्पेसिपाई नंबर का करना है तो सेलेक्टेड कॉंटेक्ट पर क्लिक करेंगे selected contact पर click किया contact पर फिर select contact to lock इसको ok करेंगे अभी हमरे पास contact number है समझो इस my number से मेरे को या अनिल वाली नाम लिखा हो मेरा नाम इस number से select करना या search भी कर सकते किसी का specify नाम लिखे जैसे आपके contact ज्यादा हो तो रोक कर देंगे और इसको याँ से save कर देंगे operation complete हो गया है अभी हम call block भी कर सकते हैं इस system है call block में number भी लगा सकते है call blocking का भी है इसमें आप किस timing से lock करना उसका schedule भी देख सकते हैं अभी हम back करके देखते हैं और specified number से call करके देखते हैं जिसका number हमने block किया था अभी मेरे दूसरे number से मेरे को call लगाता हूँ जिस number से मैंने उसको block किया था अभी friends देखिए ये मेरा mobile number है इससे में block लगाता हूँ अभी इस number से phone आएगा तो आपको क्या show करेगा देखते हैं friends अभी देखिए friends incoming call आया लेकिन pattern बता रहा है अभी इस pattern को accept करोंगे तो ही हमारा lock खुलेगी जैसे इसको हमने बना दिया pattern यही वापस तो देखिए friends हमारा lock खुल गया है और phone pickup कर सकते phone attend कर सकते हैं अभी हमारे बात चलू है तो friends वीडियो कैसा लगा और यह application कैसा लगा वीडियो को like जरूर करना और चैनल को subscribe जरूर करना और अपने friends को भी share करना जिसे किसी person का हम call lock कर सकते हैं उसको unlock कर सकते हैं किसी एक ispace person का तो friends वीडियो को अंतक देखिए लिए धन्यवाद ओके